मजीर वीडियो देखने के लिए हमाय चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए तो भी हो सकता है जिसकी वज़ा से जो हमारी खवातीन है वो कुद्रती तौर पर कंसीव नहीं कर पाती और फिर उनको जो है दुस्रे तरीके पर जाना पड़ता है और जिनकी ट्यूब ब्लॉक होती है उनको एटॉपिक प्रेग्निंसी होने के चांसे जादा हो जाते हैं और किसी भी इंफेक्शन की वज़ा से ट्यूब्स जो है वो खराब हो जाती है अगर कुद्रती तौर पर आपकी कुद्रत की तरफ से ही ट्यूब ब्लॉक तो कुछ करनी सकते है उसके लिए फिर आपको साइंटिफिक दूसरे तरीके अपनाने होंगे लेकिन अगर किसी बीमा आपके बहुत काम आएगी आपके इंफेक्शन को खतम करने में आपको नैचरली कंसीव करने में ये रेमेडी आपके बहुत काम आएगी और इस रेमेडी के लिए आप लोगों ने बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट की थी तो मैं ये रेमेडी आपके साथ शेर करती हूँ बह जैफल हमने लेना है 25 ग्राम और जैफल को तोड़ लेना है ठीक है मैं आपको जैसे बताती जाओंगे आप वैसे वैसे आप लिखना शुरू कर दें 25 ग्राम हमने लेना है जैफल और इलाइची हमने लेना है 50 ग्राम ठीक है मैं यहां पर इसलिए रखा है ताके आपको एक ए चीज अलग-अलग बता सकूं हमने लिया जैफल 25 ग्राम और हमने इसमें डाला इलाईची 50 ग्राम ठीक है अब इसमें मैं दार्चीनी लोंगी वो भी मैं लोंगी 50 ग्राम और इसमें मैं सोंट का पॉडर लोंगी सोंट पॉडर जो इसको हम सुखी भी अध्रक कहते हैं 280 ग्र सोंट का पॉडर और इसमें चीजें जो है वो पास दा गरम डलती है लेकिन ये गरम जो मसाले की जो चीजें होती है या आपकी ट्यूप्स को खोलने में इंफेक्शन को खतम करने में आपकी मदद करती है इसमें हमने तुखमे करफ्स अजवाइन की बहुत अच्छी किसम ह होती है वो तुखमे करफ्स हमने लेना है पचास ग्राम ठीक है और इसमें हमने लॉंग लेना है एक सो पचास ग्राम जो चीजें जैसी बताए जाएं आपने वैसे ही करना है ठीक है एक सो पचास ग्राम हमने लेना है लॉंग अच्छा और इसमें हमें दकनी मिर्च जो है वो हमने लेना है 50 ग्राम जिसको हम सफेद दकनी मिर्च कहते हैं यह हमने लेना है 50 ग्राम और उसके लावा हमें मिर्च सिया काली मिर्चे लेनी है हमें 50 ग्राम सही है और इसमें हमें मघस बिनोला इसका सबसे एहम रूल है यही चितनी गरम मसाले की चीज़े उन सब के साथ म कीम्न को हों वहर लिए जो जो पन पर पार जो आप अराम से घर सकते में आपको बता रही हूं। इस के साथ थमने इसमें जाफरान डालना है जाफरान आप कोशिश की जगा बहुत अच्छा वह 5 ग्राम डालेता हैं ठीक है 5 ग्राम आपने जाफरान डालना है जाफरान फीज किसी अच्छी जगा से लिजेगा जाफरान में comprise और आखरी चीज जो आप लोगग घर में कर सकते हैं वहमिसरी मिसरी आपने इसमे लेना है 750 ग्राम मिस्री आपने लेना है 750 ग्राम इस तरह इसको पीस लेना है इन सब को पीस कर पॉडर बना लेना है मैं इसमें से सब को मिक्स कर लेती हूँ थोड़ा सा इसमें डाल के पीस के आपको पॉडर बता देती हूँ कि कैसा बनता है ताके आप लोगों को अंदाजा हो कि इस इसमें जो चीजे हैं इसको जिस तरह पीसना है इसी तरह लेना है ये मैं गुट फेट में आपको बता रही हूं कि ताके अगर जिनके साथ ये मसला होता है अच्छा ये चीज ब्लॉक ट्यूब के लिए तो बहुत अच्छी है और मुझे इसके बहुत अच्छे रिजल्ट मि अब ये इस्तमाल कैसे होंगी ये इस्तमाल खवातीन के एज के हिसाब से नहीं होंगी उनके वेट के हिसाब से होंगी ये पॉर्डर अल्मोस्ट कुछ इस तरह बन जाएगा साहिए इसमें से खुश्भू बड़ी अच्छी आती क्योंकि जारसी बाते इसमें घरम मसाले व इसको इस्तमाल का तरीका 5 1 4 चमच भी हो सकता है इसका सफूव बना लिया सफूव बनाने के बाद एक चाय के चमचा जो है आप्ने अपने मैडिसन इस्तमाल करें तो फिर इसको नाश्टे के तीन गंटे बात करेंगे फिर असर के वक्त करेंगे यह इस तरह से जो आपके ट्यूब के सारे मसाइल हैं ब्लॉक ट्यूब पे चिपकीमी हैं किसी भी अमरास की वज़ा से आपको यह अटॉपिक प्रिगनिंसी जो करना है तीन मेने के बाद अपना आप रिपोर्ट करा लीजेगा और बाज उकात अल्ला की हुकम से जरूरत ही नहीं होती क्योंकि खवातीन जो है वो कंसीव कर लेती हैं हाल बता है इसके साथ आप अपनी दूसरी अद्वियाद जो है उसका इस्तमाल करना चाहे तो कर सकते हैं और यह चीज जो है बहुत अच्छी इसके साथ मैं एक और बताती हूं कि फिल्फिल सॉंट और काली मिर्च मैं अक्सर बता चुकी हूं जो जिस्मानी दर्दों के लिए भी होता है वो भी आप पिंच पिंच ले सकते हैं लेकिन उसको और इसको लेने का जो टाइम है व हंसराज साहिए हंसराज जो बूटी है इसको आपने क्या करना है मलमल के कपड़े में जो है इसको बांध लेना है ठीक है मलमल के कपड़े में बांध कर इसकी पोटली बनाकर आपने खौलते घरम पानी में डालना है डप में अब ये वाला जो पानी होगा ये जो इसका इन यह बहुत ही कदीम और बहुत अच्छा नुस्खा है हंसराज जो है वो आपके जितनी भी कसाफते हैं उसको निकालने में आपकी मदद करता है तो इस पानी में आप नाफ के नीचे आदा दड़ा पानी में रखके रोजाना बैठेंगे यह भी मकसूद अयाम के इलावा आप करेंगे और यह वाला जो फकी खाने वाली मैंने आपको बताई यह भी मकसूद अयाम मैं नहीं खाएंगे मकसूद आयाम के इलावा आप करेंगे यानि कि 21 दिन करके आपको छोड़ना है जब आपको मकसूद आयाम खतम होज़े तो दुबारा आपने शुरू करना है इस उमीद के साथ कि अल्ला की हुकम से ये रेमेडी आपके बहुत काम आएगी मुझे दीजी इसजासत लेकिन अगर रेमेडी इस पसंद आती है तो प्लीज बेल आइकन दबाने के साथ सब्सक्राइब का बटन भी दबा दीजिए इन्शाल्ला फिर मिलते हैं एक नेट टिप के साथ जो यकीन आपके जिन्दगी को आसान बनाने में आपकी मदद करें अलाँ खाफेज